सर पढ़ाई तो हो चुकी है लेकिन पेपर कैसे लिखूं? जी हाँ, ये engineering के बच्चों का सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है कि सर engineering में पेपर्स कैसे लिखे जाते हैं, है ना। और ये थोड़ा एक्सक्लेमेटरी मार्क वाला इमोजी सिर्फ आपके लिए। स्वागत है आप सभी का यो यो के साथ अपनी बाबा जी की दरबार के अंदर और अपने चैनल के ऊपर। चैनल पे नए हो तो अभी के अभी सब्सक्राइब ठोक देनी चाहिए, क्योंकि हमने एनालिटिक्स में चेक किया जनाब, बहुत सारे लोग वीडियोस देखते हैं, देश के कोने-कोने से लोग देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। भैया ये आपके लिए तो फ्री है, लेकिन हमें थोड़ी बहुत हेल्प हो जाती है, तो जरूर सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए, क्योंकि ऐसे जो वीडियोस होते हैं जहां पे आपको ज्ञान मिलता है, आपको समझता है पेपर्स कैसे लिखना है, पढ़ाई कैसे करनी है, टाइम को कैसे मैनेज करना है, engineering में ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो चलिए चार ऐसे पॉइंट्स बताता हूं जिस पॉइंट्स को पकड़ के engineering के पेपर्स को ढंग से लिख सकते हैं। तो पहला पॉइंट थियरी। देखो, हम थियरी प्रिपेयर जरूर करते हैं। यूजुअली 90% ऑफ द पीपल क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं, मतलब वो पर्टिकुलर टेक्स्ट बुक लेके बैठ जाएंगे और पूरा पूरा आंसर को रट्टा मारेंगे, ये ऐसा किया, ये वैसा किया, ये ऐसा किया, ये वैसा किया। भैया ऐसे पढ़ाई नहीं होती, हो भी रही है तो उसको रट्टा वाली पढ़ाई बोलती है। हमें इंजीनियर कॉन्सेप्चुअल बन, वाला बनना है। तो अब इसके लिए क्या करें, तो थियरी पढ़ने का सबसे बेहतरीन उपाय सेल्फ नोट्स बनाओ। सेल्फ नोट्स, एक पर्टिकुलर आंसर लिया, वो आंसर में कौन सा की पॉइंट है उसको ऑब्जर्व करो और उसका सेल्फ नोट्स बनाते जाओ। सेल्फ नोट्स बना डाला, अब बारी आती है डायग्राम्स की। अब बहुत सारे फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैकेनिक्स में, इवन if B double E में ऐसे कई सारे चीजें हैं, इवन if SECOND YEAR वाले बंदे हैं तो उनके लिए भी कई सारे सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जहां पे डायग्राम्स की जरूरत होती है और वो डायग्राम्स कंपलसरी आपको पेपर में ड्रॉ करनी पड़ती है। तो वो डायग्राम की प्रैक्टिस पूरे सेमेस्टर में मिनिमम दो बार होनी चाहिए। एक बार आप सेल्फ नोट्स बना रहे हो तभी रफली कर दो, एक बार आप रिवीजन कर रहे हो तो वो आंसर को पढ़ोगे, साथ साथ उसके डायग्राम को ड्रॉ करिए। डायग्राम को पढ़ना नहीं होता है, डायग्राम को ड्रॉ करना होता है। तो बाजू में उस डायग्राम को जरूर ड्रॉ करिए जनाब, दो बार। एक कॉन्सेप्ट है, मिनिमम दो बार वो डायग्राम पूरे सेमेस्टर में बोल रहा हूं जनाब आपको ड्रॉ करनी होगी, तब जाके एग्जाम में उसके लेबलिंग ढंग से आएगी, कुछ एंगल्स होते हैं वो ढंग से मिलेंगे, कुछ लेंथ होती है वो ढंग से समझ में आएगी, कुछ वैल्यूज होती है, यूनिट्स होती है, वो सारी सब कुछ आपको उस डायग्राम में नजर आएगी। ठीक है, नेक्स्ट, अपने engineering का, अपने पेपर का सब्जेक्ट कोई भी होने दो, सबसे अहम हिस्सा न्यूमेरिकल्स।
भैया न्यूमेरिकल्स के लिए सबसे पहला स्टेप फॉर्मूला लिस्ट बनाओ। फॉर्मूला लिस्ट जब तक नहीं बनाओगे तब तक काम नहीं होने वाला है। आपको बनानी पड़ेगी फॉर्मूला लिस्ट। तो फट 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 फॉर्मूला लिस्ट बना डालने का। फॉर्मूला लिस्ट बनाने के बाद उस पर्टिकुलर न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करिए जो आपकी टेक्स्ट बुक में है, जो आपकी टेक्स्ट बुक में अभी करना। फिर एग्जाम जब भी आएगी तब पंद्रह दिन पहले पीवाईक्यूज की प्रैक्टिस करना, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, तो आपको अंदाजा आएगा कि भैया मैंने ये टॉपिक किया था लेकिन इस टॉपिक के ऊपर इस प्रकार के न्यूमेरिकल्स आते हैं, एग्जाम में आते हैं। तो अपने यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग वो पीवाईक्यूज लीजिए और उसकी प्रैक्टिस करिए। अब वो कहाँ पे मिलेंगे, आना पड़ेगा FADU ENGINEER APPLICATION पे आना पड़ेगा। कई सारी चीजें वहां पे फ्री में अवेलेबल है, वहां पे आप जाके एक्सेस कर सकते हो। Last but not the least, paper का प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सर क्यों, हम तो बड़े हो गए, कैसे भी हैंडराइटिंग, डॉक्टर लोग देखो कैसे भी लिखते, दवाई दे देते, इंसान ठीक होता है। वो डॉक्टर है जनाब, समझ रहे मेरी बात को। हमें यहाँ पे हमारे जो पेपर्स होते हैं, कई सारी मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज अपनी पेपर्स को, आंसर शीट को ऑनलाइन तरीके से चेक करती है। मतलब एग्जामिनर होता है, ठीक है, सामने उसके पीसी रहेगा, अपना लैपटॉप रहेगा या उसका सिस्टम रहेगा, आपका पेपर स्कैन होकर उसके सामने आता है। वो पेन से मार्क्स नहीं देता, वो उधर मार्क्स अलॉट करता है, कीबोर्ड से एंटर करता है, तीन मार्क मिला एंटर, चार मार्क मिला एंटर। तो आपका प्रेजेंटेशन ढंग का नहीं रहेगा। एग्जामिनर एक एक दिन में सौ सौ, दो सौ, दो सौ पेपर्स को चेक करते हैं। अगर आपका प्रेजेंटेशन खराब है, सामने वाले एग्जामिनर भी तो इंसान है यार, वो भी तो इरिटेट होना ही है, उसको भी तो गुस्सा आना ही है, तो मार्क्स कटने के बहुत चांसेस होते हैं। तो प्रेजेंटेशन बहुत ढंग का करना। और प्रेजेंटेशन के ऊपर कैसा होना चाहिए पेपर का प्रेजेंटेशन, उसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। एक स्पेशलाइज्ड वीडियो, इवन इफ कुछ टॉपर बच्चे उनकी आंसर शीट्स को यहाँ पे दिखा रहे होंगे हम, तो जरूर वो वीडियो चाहिए तो कमेंट करिए नीचे कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को ढेरों सारा प्यार दीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। ये चार बातें आपको यूनिवर्सिटी और आपकी यूनिट टेस्ट की पेपर लिखते वक्त बहुत ध्यान रखनी है। तो चलिए मिलते हैं इतनी जोश, जुनून और ताकत के साथ अपने नेक्स्ट सेशन के अंदर। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.